नमस्कार है जी आप लोगं को आज जैपूर के रियल स्टेट के बारे में कुछ बाचीट करेंगे और समझते हैं कि जैपूर आज कहां खड़ा होता है कैसे है बिना वक्त गवाएं शुरुआत करते हैं तो आज की टॉक का विश्य है रियल स्टेट ऑफ जैपूर एन ओवर्विव इसमें क्या है हम स्टेप बाइस समझेंगे कि सबसे पहले बारा तेरा स्लाइड थोड़ा समय लगेगा साथ बने रहें तो सबसे पहला सवाल जो है जो जिसके लिए आप सब आज हैं और जो हमें आगे बढ़ने से पहले समझना पड़ेगा कि जैपूर कंसिडर ही क्यों करें वाइज जैपूर पहले इसका स्पेलिंग जे-ई-वाइ-पी-वारी होता था हंग्रेज इसको इस तरह से लिखा करते थे तो क्यों इस शहर के रियल आप शहर हैं एंसियार मुंबई मेट्रोपॉलेटन रीजिन और एंसियार एं एमेमार तो स्टॉप एग्लोमरेशन्स हो गए हैं शहरों से भी आगे हैं और पुने बैंगलोर हैदरबाद इन में अब जो हाउसिंग स्टॉप है वह इतना महंगा हो गया है कि वह 80% लोगों की पहुंच से बाहर है अगर कुछ है तो शहरों से बहुत दूर होते जा रहे हैं वो मतला एनुमरेशन्स बढ़ते हैं चले जा रहे हैं और छटा एंदा बाद तो इट्स पाट अफ़ ड्राइ स्टेट इनिवेस जोक सा पाट सो अल इस सिक्स सिटीज जो हैं जो टॉप सि के जहां हम अगर काम करते हैं बड़े शहर में भी रहना पड़ता है तो रिटायर होने के बाद कहीं रह सके जहां अगर आज इंटर्मीडियेटरी कोई जरुद पढ़ती है तो हम अपने परिवार के साथ उस उस आशियाने में अपने आपको ले जा चाके तो इसलिए पर अगे गौर करते हैं विध दिस अजग्गराउंट अच जो छो इस इस फिंड्रेशनन य स्ट वाय जू अफजट आफ इस था उड्याई अट इस पर अगर करते हैं विदिशन चली हैं रोटेमिट्येट विदिन एक्सेप्टिब मोनेट्ल प्री लिमित्स इस शहर से थोड़ा सा अगर इसके मिजास से वाकिफ हो काफी पुराना शहर है 300-year-old city 300-plus साल से पहले है अमेर के राजा ने इसको बसाया और दिली से डेली उस्टो बी इसको बीडी पापितल इवन आप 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 आप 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 की विस्यश्टम जाहे जिसे कि अनों हे सिटी को इक तरह से भॉर्ल सिटी बनाया इरुट संगे और उसके बाद इस कट इन स्क्वाइर स्क्वाइर के अंदर तब उस वक्त का ब्लॉक सिस्टम या सेक्टर आप कह सकते हैं बिल्कुल स्टेट रोड्स है जोटी चौपड़ है बडी चौपड़ है तो पॉइंट इस दाट जो ओल्ड सिटी है उसकी वजह से जैपूर हमेशा से एक प्लैंड अरबन स्पेस है इस नॉट अन प्लैंड ऐसे ही बस कुकरमुत्य की तरह से उग्या टाइप शहर नहीं है इसी ताइम में गंग्रेज वाइस रहा है तो उनकी शान में शहर को गुलावी रंगा गया तबसे वाल्ट सिटी इस सपोस्ट तो कैरी दाट आज की डेट में पॉपलेशन इस इन एक्सेस ओफ थर्टी ओड लाक्स और राजिसान का स्टेट कापिटल है हिंदुस्तान में यह दस्वा सबसे बड़ा शहर है और नॉर्थ इंडिया में आफ्टर डेली इट्सी सेकिंड लाज़ेस्ट और रादर तुसे आफ्टर इंडियार विसी सेकिंड लाज़ेस्ट अर्बन अग्लोमेरेशन सो अगर आब उससे बात के पुराना बड़ा शहर नॉट इग्जाक्टली मैसिव इन सेंस ऑफ एन नंसीयार और मुंबाई और नॉट नॉट इन सिग्निफिकेंट सिटी ऐसा नहीं कि आप जैपूर को इग्नॉर कर सकते हैं या जैपूर के बारे में कोई जानता नहीं है या उसे परिचे देने की ज़दब पर की जैपूर का अपना एक चरित्र है जैपूर की अपनी पहचान है और दिस इस इपूर भी एक तर्वीर हो उस अपा चर्थरिकेंट मीजब कर सकता है इस अपra संप्रशिक्तुर की के बागकरो डल्म यहा उत कि अस्थरण09 की बात करूऊर और गुटसर्ромatht एप नॉ आूट इन ze इस बौत माह स्नुखर द्वल कन्वात इस में किः यहान ऊफिक एपनी थैम ब सब्सक्राइब करते हैं अगर हम सिर्फ जो बच्चे जिनके छोटे हैं अगर उनके स्कूलिंग की बात करते हैं सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं in a way educational infrastructure में they have good colleges in almost all educational fields whether it is law whether it is uh graduation normal humanities commerce whether it is engineering medicine so they have all these uh colleges universities में जाइपूर में although there must be more but there are very three prominent universities the Rajasthan university Amity university and the Manipal university so for those people who still have the children in अच्छा एजुकेशन इंफ्रसेक्टर थे उनको जैपुर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है यहाव फैरली वेल रिप्यूंट इन इस्टाबलिश्ट कॉलेज इन फूल सिंद सिटी उसके अलावा हॉस्पिटल्स के अगर हम बात करें तो काफी अच्छा मेडिकल इंफ्रसेक्टर जैपुर में है जो सरकारी है वो तो ही जो एसमेस समाई मांसिंग हॉस्पिटल है इसके अलावाद प्राइविट सेटप में दर गुट एट तेन वेल इस्टाबलिश्ट वेल एक्विप्ट हॉस्पिटल सेटल जिसका शुरुआद भी है इसे हुआ एसकॉट फॉर्ट इस है मेंट्रो मस हाट केर शुटल इस थेर बगवान महावीर कैंसर स्पिशालिटी शुटल इस थेर संतोगवा दुरलब जी विच इस वन फी ओल्ड प्राइविट शुटल इस थेर जब आपकी रिटार्मेंट एज है आपको मेडिकल इसुटल इस थेर तो शहर आपको इस तरह की सुधाय वो उस तरह का मेडिकल इंफ्रस्ट्रुचर प्रवाइड करता है कि आपको बड़े शहरों की तरफ जाने की जरुद नहीं पड़ेगी आपको उस तरह की जरुद नहीं पड़ेगी कि इलाज के लिए क्या किया जाएं किस से बात करें जैपुर में वह वाली सुधाइं सुधाइं है पढ़ाई के लिए भी जब आपकी एज अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए तो adequate facilities are there for your own medical care families medical care enough of medical care is there and there is sufficient soft infrastructure to take care of your leisure and entertainment needs coming to next other up connectivity की बात करते हैं आपको कही जाना है किसी शहर से बाहर जाना है आप से आपके बच्चे मिलने आने चाहते हैं दोस्त इस्तेदार मिलने के लिए आना चाहते हैं then the city is well connected with an international airport which is the Samhain Air International Airport there is a railway station, Jaipur has a full-fledged division of the Indian Railways and it is connected by a National Highway 48 connecting Delhi-Mumbai, it's on the Delhi-Mumbai axis it is connected by Kota with National Highway 52, it is connected with Agra by National Highway 21 और Bikan Air के साथ भी एक National Highway से connected है, so it's well connected with a road network, railways and an international, only a national airport which is quite busy and they are connected to almost all major cities and a lot of international cities, so connectivity, external connectivity is sufficiently provided for in Jaipur as a city internal connectivity, so internal connectivity again, as I had, जैसे मैंने शुरू में कहा था, Jaipur कुछ उन पुराने शहरों में से है, जो बहुत शुरू से प्लान हो करके बसे so आज भी Mirja Ismail Road जिसको MI Road कहा जाता है it is one of the longest stretch of road with a city as old as Jaipur अजरे आपको पुराने शहरों में बहुत जादा, बहुत संकरी main roads मिलेंगी बढ़ जहां ऐसा नहीं और अभी भी जो external भी अगर आप देखते हैं तो road infrastructure, arterial roads are quite well planned, broad they can take the load of the traffic which is there in terms of the residents moving in for work or the logistic traffic etc so well connected road, basically it's a well planned city by the Jaipur Development Authority और internally city bus services पहले से चलती रही है, चोटी buses होती थी जैपूर में and then you now also have the longer intra city, sorry intra city buses and then metro के दो फेजे यहां पर complete हो चुके हैं that's another added advantage for internal connectivity for you going to office, children going to school or you just wanting to you know go in and around the city Uber, Ola बहुत अराम से अवेलेबल है, they are very, very limited by the residents of the city और city के चारों तरफ एग रिंग रोड जो है अलड़ी बनाया जा चुका है so that if you want to avoid the internal chaos of the city and want to use the रिंग रोड to reach the external areas so वो infrastructure भी अलड़ी इन प्लेस है so शेहर के अंदर आना जाना सुगम है उस तरह की सुविदाएं है and residents are traffic है traffic तो आज मेरे साथ से इंदसान के है शेहर में but moving traffic है and the infra is being provided in a manner and is being created in a manner that we residents are able to move about their normal daily lives without getting too hassle economy की भई जैपूर में रहेंगे तो काम मिलेगा नहीं मिलेगा financial edge क्या है क्योंकि बड़े जो छे पाच्छे शेहर जो जिनके अभी बात हुई NCR, MMR उनका एक main reason growth का ये भी रहा है कि वहाँ पर opportunities of employment बहुत है वहाँ पर corporate बहुत है वहाँ पर सरकार के भी बहुत सारे मैक में हैं बहुत सारे departments है तो उसके साब से क्या जैपूर में उस तरह की economy के अंदर growth है क्या उसके अंदर वो खिचाव है employment के लिए उस तरह की रोजगार की opportunities है तो traditional old economy के साब से अगर हम लेखेंगे ये नौर्थ इंडिया और आजसान के one of the oldest trading and commerce hub है जैम इन प्रेशर स्टोंस का जैपूर आज भी one of the largest center of export and internal लगू दियोग महाँ पर है जो लगू दियोग in the sense of the size of the establishment but as a contributor to the GDP of the city that's a very big industry block printing, pottery, MSMEs काफी अच्छी मात्रा में है tourism वहाँ पर बहुत जादा है in fact अगर हम new economy की बात करें then जैपूर is a part of the international tourist circuit the golden triangle which is Agra, Delhi, जैपूर and it attracts almost two and a half percent of the overall international tourist coming to India so अगर आप October से लेकर के March तभी जैपूर में जाएंगे आपको वहाँ पर बहुत सारे foreign activity मिलते हैं tourist जो वहाँ अगर के तुरिस्ट जो वहाँ अगर के but you'll find suddenly in those four or five months the city has a slightly different texture to itself because of the foreign tourist coming in and tourism contributes a big way to the industry and to the economy of the city so आप अगर खुद भी कोई tourism related वेपार करना चाहते हैं कोई काम करना चाहते हैं पोस्ट तरे की सुन्दाएं वहाँ मिलके लिए now the modern जैसे जैसे real estate बड़े शेहरों में महिंगा होता जा रहा है तो real estate तिरफ housing के लिए नहीं महिंगा हो रहा है real estate business के लिए भी महिंगा हो रहा है as a result lot of businesses especially the manufacturing जिने ज्यादा जमीन की जरुत है bigger base and they still need to be close to urban center so that they also get qualified and skilled manpower to run those industries they have started looking at places like Jaipur, Indoor, Gopal as a result a lot of big manufacturing is getting established in Jaipur now automobile manufacturing नहीं काफी अभी कदम रखे हैं JCB, Hero Motorcoop Bosch which is a German engineering company इन्होंने अपनी factories आपर established करना शुरूर किया है अब इन्होंने बड़ी factories करी है तो देरे देरे smaller manufacturing plants are coming nearby and also now on the services side there is a Mahindra SEZ which is already there which is a special economic zone और इंडिया की पचास IT ITS destinations में ते जिसे it has been ranked at number 30, 31 something अधास sorry not India the world's 50 ITS destinations so it's gonna increase जो modern economy का presence है वो भी continuously जैपूर में बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़े से आने वाले समय में the opportunities for employment are continuing to increase because वहां industry को भी reasonable price में factories and offices set up करने के लिए land भी मिल रहा है और skilled manpower का access भी है जिसकी वज़े से they are able to produce the goods and services they want to produce हमारे values network के बहुत सारे जो audience है वो armed forces officers हैं armed forces personnel हैं तो उनका AKM से सवाल रहता है कि हमें तो can't support करी है मैं तो 30 साल 32 साल फॉज में अखरी करी है वेर गुद आए गो और meet my old friends or get a flavor of my own life or get access to the facilities which are due to me or which are my entitlement तो उनके लिए is there a cantonment nearby yes although most of the 4G's would be knowing still there is a command headquarter in Jaipur and a big integrated command of the tri-services also being established there which implies that 4G infrastructure वहां पर already काफी easily available है और ये आने वाले समय में बढ़ता रहेगा so officers institute which is the subsecretory officers institute there is a army environmental park and training area the APTA Oblika Golf Course is there Armed Forces का Cinema Hall है Command Hospital है and a lot of other Fawji Paraffernalia is there so the retired service officers will be fine will be able to easily get access to the entitlements and the facilities etc etc which a good big robust can't should provide them so that's an additional advantage of Jaipur for the Armed Forces Officers or the Central Government Officers ये शहर आपको कैसे treat करेगा जर मैं इसकी बात करूँ कि Ease of Life क्या है तो तो आपको तो आपको पर इसकी बाट आप इसकी तो आप इसकी बेटर आप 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 इतना खोटा भी नहीं की सुधनाई नहीं है vibrant culture North Indian but yes culture अभी भी it's now growing towards cosmopolitan it's a traditional North Indian culture dominantly Hindi speaking so if you are a North Indian Hindi speaking from any part of the North India you will not usually be found out of place stable शहर है बहुँ जादा disruptions नहीं होती है political religious type की so you are in a city which is which provide you a comparable ease of life and you can actually live there and be comfortable and be safe and be secure and have access to most of the modern facilities अगर हम बात तो ये शहर की बात हुई facilities की बात हुई etc अब अगर बात करते हैं housing stock की किस तरह की dwelling units and projects यहां पर अब अब जैसे जैसे शहर महंगा होता जाता है तो वो horizontal की जगे vertical grow होना शुरू होता है because cost of land needs to be divided so उस हिजाब से घर हम बात करते हैं master plan city है जैपू development authority is the basic authority which kind of has been working towards developing the city in different phases बहुत पहले से मांसरोवर करके अरिया था जो राजिस्तान का in fact at one point in time it was the largest urban development in Asia ऐसा कहा जाता था planned urban development integrated with all integrated facilities अभी भी यहां पर जैपूर में गिरे गिरे they have they have been establishing lot of urban development in different pockets और अब vertical development भी काफी हो रहा है high-rise projects भी आरे है so आपको जैपूर में लगबग depending on most economical would be high-rise then you also have the low-rise floor kind of जिसको हम NCR में floor कहते हैं महां पर row housing kind of a stop भी available है low-rise और अभी भी कुछ pockets में आपको independent houses भी मिल जाते हैं slightly on the expensive side but still far less expensive as compared to the top 6 city so you have a mix-up inventory all new construction modern buildings approvals are available और usually जो high-rise का 3 and 4 BHK का जो stock है वो 80 लाग से लेकर के एक करोड दस लाग तक मिलता है अगर आप बहुत एकदम टॉपेंड में जाते हैं तो वो भी अवेलेबल है but for an upper middle class white-collared corporate oblique and officer kind of a family which intends to buy they would be able to get good inventory in anything from 80 to 110 लाग रिपीस which would be a 3 to 4 bedroom newly built RERA approved with 80% home loans from reputed developers from reputed loading entities so that's the kind of housing stock available sufficient choices है ऐसा भी नहीं है बहुत कम है ऐसा भी नहीं कि इसनी चॉइसे हैं कि आपको समिझी नहीं और अलग-लग pockets में अलग-लग developments हो रहे है उसी आप से देखा जाए तो कौन-कौन सी pockets हैं आप इसको मैप भी देख सकते हैं पांच locations जहां भी काफी अच्छा काम हो रहा है जहां काफी नया development चल रहा है जहां पर construction in progress काफी stock डेवलपर अलग-लग डेवलपर अलग-लग पर offer करते हैं अजमेर रोट पर काम हैं जन दिर इसरी मेब कर पांचर फॉट-ट्राण काफी हैं जगत्पूर उटेहरा पर अफॉट पॉट्पूर मेर भी जगत्पूर। ज्गत्पूर मैं जेघरा पांचर्ण को जाहरें जापूर में बाचीद करके अपने लिए अच्छा स्टॉप ले सकते हैं तो उसमें पांच बिल्डर्स में है जो हमने as of now I am sure there are a lot of good बिल्डर्स, there are a lot of projects coming up there are a lot of work being done but पांच ऐसे बिल्डर्स जो पुराने टाइम से काम किया है जिनकी established reputation, spoken reputation tik-tak si है इनको preliminary prima facie देख कर के लगता है कि ये ठीक काम कर देते हैं इनकी projects की acceptance है बंगलम, महिमा आशियाना, आशदीक and यूनीक, so these five builders have in our assessment have been found to be okay इनके particular projects की आप अपने आप diligence करें, देखें आपको कौनसी चीज़ कहां कैसे suit करती है on a builder level, these builders and their projects may be considered अब अगर मैं आप से कोई ये 25 मिनट हो गया 26 मिनट आप लों को एक तरफा सुनते वे तो अगर मेरे को कोई closing recommendation देजू तो मैं क्या कहूंगा आप से मैं कहूंगा कि 6 शेहर महिंगे होते जा रहे हैं जो हमारी बाचीत हो चुकी है अब जैपूर, लखनौँ, भूपाल, लागपूर, भूवनेश्वर ये next cities of growth हैं इंबस्तान में बिकाज अब यहां पर offices भी आएंगे, नई manufacturing setups भी आएंगे नई businesses भी आएंगे because real estate बड़े शेहरों में सब के लिए महिंगा हो दिया जिसकी वजए से आपको जो businesses हैं उनको offices और manufacturing setup करने भी भी महिंगा पड़ता है उनको अपने manpower को पैसा भी extra देना पड़ता है so to protect their bottom lines lot of these tier 2 cities are now growing to be the next mega cities in next 20 to 30 years and they are going to be the emerging rising cities so आपको यहां पर बहुत support मिलेगा काम के लिए भी और real estate की growth के लिए भी अगर आप आज यहां पर investment करते हैं officers के लिए जो central government के officers है armed forces के officers है अगर वो अपने बच्चों को यहां रखते हैं while they are working in other locations especially the armed forces officers as a separated family they'll be able to take an HR of around 18% which is applicable for a white class city जैपुर as for the government central government classification is a white class city और जब डिये 50% से उपर किला जाएगा तो HR would be 20% of the basic so and so you can comfortably have your family stay there you are connected by airport from wherever you are posted and they can maintain because the can't support आप अपने एक फामली को हां रखके एक SF around से maintain कर सकते हैं अगर आप सिविल में रहते हैं तो HR एक लिए कर सकते हैं your children can get access to good education and if you decide to settle in जैपुर you will get access to good medical infrastructure which is quite well supported as of today by ECHS also and it's good connectivity with NCR is around 4 hours drive so overall I'll say अगर आप एक first time home buyer जिसने अभी तक अपना घर नहीं करीदा और सोच रहा है, देख रहा है, विचार कर रहा है so मैं ये confidently कह सकता हूं कि this is the time when you can buy a reasonably well-sized 3, 4 BHK depending on your family requirements your space requirements and your budget and lock-in value now which is going to benefit you in next a decade or so to come and you will be happy having made that purchase today so I am done with my part of the conversation